हलो फ्रेंज आपका स्वागत है हमारे यूटूब चैनल रामला टेक में दोस्तों आज का भरती का अपडेट जो निकाला गया है CISF के तरफ से निकल करा राजिया Central Industrial Security Force के तरफ से यहाँ पर Head Constable के पतपर बहाली का अपडेट और Ministerial के पतपर बहाली का अपडेट निकाला गया है और इसमें Minimum Qualification 12 Pass मांगा गया है तो आज की सुड़ो में इसी का अपडेट आपको देंगे और आपको बताएंगे कि कौन कौन लोग फॉर्म को भरेंगे इसमें क्या फीस और कब से कब तक फॉर्म को भरना है बेल का आइकन आउन करें ताके जो भी वेकैंसी से रिलेटेड वीडियो में अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँच सके अब देखिए आपके सामने इसका एड़वेटाइजमेंट खुल चुका सिया यह सब LDCE Head Constable Online Form 2019 जिया Central Industrial Security Force के तरफ से यहाँ पर भरती का अपडेट निकाल गया जिसमें पोस्ट का नाम Head Constable Ministerial के पद पर यहाँ पर बाहली का अपडेट निकाल गया सबसे पहले आपको important डेट बता देते देखिए starting डेट जो यहाँ पर निकल कराता है 21 जनवरी 2019 21 जनवरी 2019 से इसका online start किया जाएगा और इसका last date यहाँ पर निकल कराता है 20 फरवरी 2019 शाम 5 बजे तक आप इसका आवेदन कर सकेंगे इसका जो fee payment का डेट बताया गया 20 फरवरी 2019 तक आप इसका fee payment कर सकते है और 22 फरवरी तक आप चलान के माध्यम से इसका payment जमा कर सकते है admit card और exam का date अभी clear नहीं किया गया है इसके बाद देखिए application fees की बात कर ले तो यहाँ पर देखिए application fees general को सोर पर लगेगा और OBC को भी सोर पर लगेगा HDAC service man के लिए कोई भी fees नहीं है के माध्यम से आप कर सकते है job location की बात कर ले तो all over India सारे state के लोग form apply करेंगे और सभी state में आप कहीं भी job मिल सकता है age limit की बात कर ले तो यहाँ पर देखिए 20 फरवरी 2019 के अनुसार 18 साल minimum 25 साल maximum बताये गया और अगर आप HDAC में आते हैं तो पांस साल का छुट मिलेगा OBC में अगर आपाते हैं तो तीन साल का इसमें छुट दे दिया जाता है उसके बाद देखिए total post की बात कर ले तो 429 यहाँ पर निकल कर आता है तो 429 यहाँ पर बनाया गया post कर आप जैसा कि मैं आपको बताया हूँ head constable के पत पर बाहली का ब्रेट निकल गया जिसमें आप देख सकते है 328 head constable male को दिया गया जिसमें देखिए general को 166 है उसके लावा OBC को 88 है SC को 49 है, HD को 24 है तो category बाटा गया उसके बाद यह female के लिए अगर आप भर रहे है female अगर आप है तो total 37 बना गया general को 21 है OBC को 9 है, SC को 5 है और HD को 2 बना गया तो इस तरह से यहाँ पर बना गया उसके बाद देखिए LDCE Regular Service Candidate के लिए यहाँ पर total 64 पोश्ट बना गया जिसमें general को 34 है OBC को 17 है उसके लावा SC को 9 है, HD को 4 है तो इस तरह से इसका category wise पोश्ट बाटा गया pay scale की बात कर ले 25,500 लेकर 81,100 रुपया परती महिना इसमें बताया गया payment और देखिए most important qualification की बात कर ले तो यहाँ पर qualification जो बताया गया intermediate pass जिहां intermediate pass अगर आप होंगे कोई भी subject कोई भी university board से तो form को आप भर सकते है उसके बात देखिए physical height की बात कर ले तो यहाँ पर देखिए physical height क्या बनाय गया general OBC अगर आप आते है 165 cm आपका होना चाहिए 165 cm male के लिए होना चाहिए female के लिए देखिए 105 cm बनाया गया HD के लिए देखिए यहाँ पर 162.5 cm सेंटिमीटर मेल के लिए गया और कि लिए एक सों सबचास सैंटिमीटर बना है अब देखिए टेस्ट की बात कर ले तो यह पिस्ट जन्रल ओब सी के लिए यहां पर 67 से लेकर 12 i8 받 यही को भी यही बता जया जीया टेकर wieC जन्रल और एसी को 77 से 82 सेंटेमीटर होना चाहिए फिमल के लिए यहां पर देके हटी 76 से लेकर 81 सेंटेमीटर यहां पर बनाया गया तो इस तरह से यहां पर इनका चेश्ट बनाया अब देखिए अब देखिए अप्लीकेशन फर्म भरने के लिए आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया जिया आपको यहां पर देखिए अप्लीकेशन फर्म जब अप्लाय करेंगे तो आपको फोटोग्राफ सिगनेचर जो होगा चार केबी से लेकर बारा केबी के बीच में आपका फोटो होना चाहिए और सिगनेचर आपका एक केबी से लेकर बारा केबी के बीच में होना चाहिए तब ही आप फोर्म को भश सकते हैं और देखें आपको selection process की बात कर ले तो यहाँ पर document, verification, omr, computer based आपका exam होगा 21 जन्वरी 2019 से activate कर दिया जाएगा तो आपको 21 जन्वरी 2019 के बाद से form को आप apply कर सकते है और अधिक जनकारी के लिए इसका official notification आप इसके website में जाकर देख सकते है description में link मिल जाएगा उस पे click करके आप पूरे detail में देख सकते है बस आज के सुण में इतना ही update देंगे आस्ता करता हूँ वीडियो में सारा कुछ आपको समझ में आ गया होगा तो वीडियो को like और share कीजेगा अगर आपके मन में कुछ सवाल होगा तो नीचे comment कीजेगा मैं आपका reply करेंगा जरूर कोशिस करूँगा तो आज के लिए इतना ही update दूँगा कल फिर्म दूँगा एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए ध्यान रखेगा अपना नमस्कार